प्यार बढ़ाने वाली एक खास दिश कालवा तयार कर सकती हैं काजर खाने से स्किन हेल्दी रहती है आकों की रोशनी बरती है सर्दियों में बॉदी में ठन नहीं लगती क्योंकि ये गरम आहार है हस्बन को मसालेदार करेला भी खिलाईए करेला भले ही आपके हस्बन की पसंद का ना हो लेकिन अगर इसमें आप यार भरा मसारा पढ़ जाए तो उन्हें बेहर पसंद आएगा करेला खाने से लिवर से जोड़ी प्रॉब्लम्स दूर हो जाती है अगर आपके हस्बन अल्कॉहल लेते हैं तो जरूर खिलाएं डियाइबिटीज वालों के लिए करेला बहुत पाइदमन्द है ये ब्लड शुगर लेवर को कंट्रोल करता है करेला कॉंस्टिपेशन को भी दूर करता है मौर्निंग में ब्रेक्फिस्ट में आप हस्बन को पनीर का प्रांथा खिला सकती है या शाम को कड़ाई पनीर खिला सकती है अपने हस्बन के लिए आप सुबह पनीर के गरम-गरम प्रांथे बनाएं डिनर में कराई पनीर बनाएं आपके बीच प्यार जरूर पड़ेगा पनीर खाने से हडिया मजबूत होती हैं क्योंकि इसमें क्याल्शम होता है जो दातों के लिए भी बहुत फाइदेमंद है डिप्रेशन से आपके हस्बन को कोसो दूर करता है और वो आप से खुल कर अपने प्यार को एक्सप्रेस कर सकते हैं कैंसर और ब्लड प्रेशर में भी अगर आप किसी को पनीर खिलाते हैं तो बहुत बनिफिशल है एक और बात अपने हस्बन को मश्रूम पुलाउक लाएं मश्रूम बनाना भी असान है और आपके हस्बन को पसंद भी आएगा मश्रूम खाने से कैंसर जैसी बिमारिया भी दूर होती है मश्रूम में कई बिमारियों से लगने की ताकत होती है जैसे heart disease, liver problems, body में जो harmful cholesterol होता है उसको भी मश्रूम कम करता है fat और starch की कमी होने की वज़े से diabetes की patient के लिए भी ये बहुत फाइदे मंद है